नमस्कार मैं हो ससी आये जर्गां की टॉप 25 पर्मोख खबर जानते हैं CBSE 10 वोड 20 जून को रिजाल्ट CBSE ने बस 2021 के लिए काक्षा 10 वोड परिक्षा के लिए मुल्यांका निति घोसित कर दिया इसके साथ ही कुरोणा मा हमारी को लेकर रद की गई CBSE 10 वोड परिक्षा को लेकर सभी संसे दूर हो गया है 10 वोड परिक्षा के परिणा 20 जून तक होसित किये जाएंगे केंद्रिय मादमिक सिक्षा बोड ने सनिवार को कक्षा 10 वी बोड परिक्षा के लिए अंको के सारनी करण की निति की घोस्तना की जिसे देश में क्रोणा वारस में हमारी किस्थिती को देखते हुए रद कर दिया गया है बतादे CBSE 12 वोड परिक्षा पर आउम फैसला एक जून को लिया जाएगा ज्यारखन मोसम विभाग के अनुसर अगामी 7 मई तक आस्मान में बादल रहेंगे वहीं बारिस के असार भी बरकरार हैं मोसम विभाग के माने तो अधिक्तम तपमान 34-37 डिग्री से श्यस्तक रहेगा वहीं निम्तम तपमान 23-24 डिग्री से श्यस्तक रहने के असार हैं ज्यारखन में 18 पुलस का टीका करण अब 10 मई से जार्खन में एक मैसे 18 प्लस का टिकाकरण अभियान अब 10 मैसे होने की संभवना है बतादे सीरमी शूट अफ इंडिया और भारत बैटोक की ओर से भैक्सीन की आपूर्ती नहीं किये जाने से एक मैसे होने वाले भैक्सीनेशन की तारिक में इजाफा हुआ है बतादे जार्खन सरकार ने दोनों कमपनियों को 25-25 लाग डोज का ओडर दिया था जार्खन के एमन सरकार ने 50 लाग डोज के लिए 18 और रुपे का भुगतान भी किया है जार्खन में ऑक्सीजन सुविधा युक्त 25 सव अतिरिक्त बेड अस्थापित करेगा सेल कुरोना महामारी के खिलाप जंग में धिरे-धिरे पुरा देश एक साथ आकर खड़ा हो रहा है बतादे इस कड़ी में स्टील अथुरिटी अफ इंडिया लिमिटेट सेल कुरोना महामारी के उपचार के दिशा में बड़ी पहल करने जा रहा है इसके तहट गैसियस ऑक्सिजन की सुविधा से लैंस पचीश सो बिस्तरो वाले व्यापक चिकित सा सुविधा ग्री को अस्थापित करने की योज नहा है बतादेया सुविधा सेल के पांच एक करीट इस्टिल पलांटो चातिस गड़ के भिलाई उडिशा के रावर के राज हारखन के बोकारो तथा पच्छी मंगाल के दुरगापूर तथा बर्नपूर में उपलब्द बरतमान सुविधा के अतिरिक्त होंगी संक्रमित पुलिस कर्मियों के इलाज के लिए पुलिस मुख्याले ने दिये 37 क्लोर राजधानी राची में पुलिस कर्मियों के बढ़ते मामले को देखते हुए राची पुलिस गंभीर हो गई है बतादे राची के SSP सुरेंदर कुमार जहां ने पूलिस कर्मियों के बेहतर इलाज और समोचित बिवस्ता के लिए पूलिस मुख्याले से 37 करोड की मांग की है इसके लिए पूलिस मुख्याले को एक प्रस्ताव भेजा गया है पूलिस की वर से त्यारी की गया है कि राची पूलिस के जवान और पदादिकारी के लिए अलग COVID-19 मैनेजमेंट सेंटर बनाया गया है सेल में नर्स और डॉक्टर के 60 पदों पर भरतिया है स्टील अथ्रिटी अफ इंडिया लिमिटेट सेल ने बोकारो जेनरर होस्पिटल में डॉक्टर और नर्सों के 60 पदों पर भरति के लिए योग वह एकचुक अभियार्तियों के लिए भरति नोटिफिकेशन जारी किया है बदादे नर्स और डॉक्टर के पद पर अवेधन के इकशुक अभियार्ति तीन माई 2021 से आठ माई 2021 को सुब दस बेशे दो पर एक बए तक शक्षकतकार में भाग ले सकते हैं नर्स और डॉक्टर के पद पर अवेयर्तियों का चैन सिधे इंटर्वियों के जरिये होगा डॉक्टर और स्वास्थ कर्मियों को मिलेगी प्रोचाहना रासी कुरोना वारे संक्रामन की रोक्थाम में जूटे डॉक्टर समेथ स्वास्थ कर्मियों को हिमन सरकार ने एक महिने का तिरिक्त प्रसाहन रासी देने की होसना की है इस समन्द में अपर मुखे सचीव अरुन कुमार सिंग के हस्ताक्षर से इसकी अजिसुचना जारी हुई है पतादेराई सरकार के चिकित्सको स्वास्थ कर्मियों एवं स्वास्थ विभाग के अने कर्मियों तथा एनेचेम के अधिन कारेरत चिकित्सको एवं अने स्वास्थ कर्मियों के मनोबल एवं कर्तब निर्वाहन को प्रतसाहन करने के उदेश से उन्हें एक माग के मुल बेत सम्तूल्य प्रोगसानरासी दिये जानेक का नेन लिया गया है पिय लेफाइ के छ़ाओ उगरवादी गिरफतार 55. शिभुम चाइब साजीले की पूलीस ने प्रतिबंदित उगरवादी संगठन P.L.A. 5 केछाओ उगरवादी को गिरफतार कीया है बता दे इनके पास से देशी, करबाइन, दस गोली, पिलेफाई का पर्चा और लेवी लेने वाला रसीद, चार मोबाइल फोन और विभीन में गाड़ियों की चाभी बरामत की गई है मंतरी बना गुपता ने एम्बूलेंस एवं सौव आहन खरिदने के लिए दिये 50 लाग, जमसेदपूर पच्छमी के बिधायक सहराजे के स्वास्त मंतरी बना गुपता कुरोना के मद नेजर बिधायक मद से 50 लाग की रासी जमसेदपूर अधिसूचित छेतर समीती एवं मा अनगोर नगर निगम को उपलव्द कराएंगे, इसका उपयोग एम्बूलेंस एवं सौव आहन के कराय के लिए किया जाएगा, जिससे मरीजों को लानने ले जाने में परिशाणी का सामना न करना पड़े ज्यारखन में 3323 नए केस मिले हैं, ज्यारखन में 169 मरीज की मौथ हुई है, ज्यारखन में कूल एक्टिव केस की संख्या 58437 है, वहीं ज्यारखन में कूल मौथ की संख्या 2839 है, भारत में 3,92,469 केस मिले हैं, भारत में कूल मौथ की संख्या 2,15,523 है, वहीं कूल एक्ट केस की संक्या 33,43,910 है भारत में 3,88,522 मरीज स्वस्थ हुए है वही जार्खन में 5233 मरीज स्वस्थ हुए है जार्खन में 3,623 नए केस मिले हैं जार्खन में 169 मरीज की मौथ हुए है जिसमें राची से 45,पूर्वी स्वस्थ हुए है धनबाद 12, रामगर 7, गोड़ा वा गड़वा से 66, गोड़ारमा से 5, बुकारो, गिलीडी, जामतरा, सराय के लाखर सावा, पच्मी से मौथ हुए हुए है जार्खन में 169 मरीज इस परकार हैं इस पीकर ने पुराने विधान सभा पलसर के अस्पताल को कोवीड वार्ड बनाने का किया आगरा जार्खन विधान सभा के अध्यक्ष रविंद्रेनाथ महतोर ने धुरवा इस्थित पुराने विधान सभा में 30 बेडो का अक्सिजन यूक्त कोवी-19 होस्पिटल खोले जाने का निर्देश दिया है उन्होंने सनिवार को कहा है कि बर्तमान परिवेस में जिस प्रकार से विविन अस्पतालो एवं सरकारी मेडिकल तथा प्राइवेट मेडिकल सेंटर में कोवी-19 रोगयों का इलाज के लिए अक्सिजन यूक्त बेडो की कमी देखी जा रही है इसको ध्यान में रखते हुए या दिशा निर्देश जारी किया गया है संक्रामित पुलिस कर्मी आइसोलेशन सेंटर में भेजे SSP राची के SSP सुरेंदर कुमार जहां ने जीले के सभी थाना और पोस्ट प्रभारी को कई दिशा निर्देश दिये है SSP ने कहा है कि यदि आपके थाने या पोस्ट में कोई कुरोणा पोजिटिक पुलिस कर्मी आथ्वा पता दिकारी है तो उन्हें थाना या पोस्ट में अईसोलेशन में न रखे उन्हें कूटे भी स्थापित भवन इस्थीत आईसोलेशन सेंटर में भेजे जहां पर्याप्त संख्या में डॉक्टर, नर्स, स्टाप, एमुलेंस और अक्सिजन की वेवस्ता है साथी वहां उन्हें पोस्टिक भोयन भी मुफ्त दिया जा रहा है किसी वी परकार के दिकत होने पर आइसुलेशन सेंटर कुटे के कंट्रोल रूम मोबाइल नंबर 89,89,076 में संपर्क किया जा सकता है कुरोना से निपटने के लिए जहारखन को मिले 227 कडोर ना काफी रामेश्वरूराव कांग्रेस के परदेश अध्यक्स और राज के बीत तथा खादा पूर्ति मंतरी रामेश्वरूराव ने कहा है कि कुरोना संक्रमन से निपटने के लिए केंदर सरकार की ओर से विभीन राजियों को करीब 8,000 कडोर रूपए जारी किये गए है इसमें जारखंड को भी लगबग 227 कडोर मिले हैं जो ना काफी है रामेश्वर उराव ने सरनिवार को कंट्रोल रूम कांग्रेस भावन राजी में पत्रकारों से बात चीत कर रहे थे उराव ने काया कि उस्तमने आलाय और हाई कोट की ओर से भी कुरोना संक्रमन को लेकर केंदर सरकार के रवाईया पर लगातार कई टिपनी की जा रही है सुप्रीम कोट ने केंदर सरकार से पूछा है कि वो खोद कुरोना वैक्जिन खरीद कर राई सरकार को क्यों नहीं उपलब्द करा रही है मधुपूर्विधान सभा उपचुनाव मतगर्ना की तयारी पूरी जारखन में मधुपूर्विधान सभा उपचुनाव के लिए रविवार सुबा आठ वैसे देवगर में कई सुरक्षा बेवस्था के बीच होने वाले मतगर्ना की तयारीयां पूरी कर ली गई है बतादे राज के मुख निर्वाचन पतादिकारी के रवी कुमार ने सभा उपचुनाव पूरी कर ली गई है उन्होंने बताया कि दो मई साम तक चुनाव परिणाब आ जाएंगे काउंटिंग तीन हौल में एकज टेबल पर होगी जार्खन के साथ सोतेला बेभार कर रही है केंदर सरकार बादल पत्रलेक केंदर सरकार के ओर से लगतार जार्खन के साथ सोतेले बेभार किया जा रहा है क्रोना महामारी में जहां लोग एक दूसरे की मदद कर उनके जीवन को बचाने में जूटे हुए है केंद्र सरकार के द्वारा ओची राजनीती का पईणाम ही है कि जार्खन में आई से शुरू होने वाले 18 बरस से अधिक आयू और 45 साल से कम आयू के लोगों को वैक्सिन देने की शुरुआत नहीं हो सकी बतादे जार्खन सरकार के किसी पास उपालने अब सरकारिता मंतरी सब परदेश कॉंग्रेश वैक्सिनेशन कमिटी के चेर्मेन भादल पत्रलेक ने सनिवार को कहा है कि जारखन के मुख मंत्री वित मंत्री गरामिन विकास मंत्री स्वास्त मंत्री सहीत पूरा केविनेट और विधायक संगठन के करकारता सहीत आम लोग दिन रात मेहनत कर लोगों को बचाने में जुटे हाए स्वास्त मंत्री ने किया डेडिकेटेट कोवीड अस्पताल का सुभाराम स्वास्त मंत्री बाना गुपता ने गोड़ा जिला मुख्यालाई के सदर अस्पताल में अलग से 26 बेट का डेडिकेटेट कोवीड अस्पताल का अनलाईन उदगाटन किया इस मौके पर सांसद गोड़ा निसिकान दुबे, सांसद राज, महल, विज्जाय, हांसदा, विधायक, पोड़या, हाट, परदी, प्यादव, उपस्थित्थे सिख्षकों के लिए 50 लाख रुपई की बीमा की मांग जार्खन में कुरोना संक्रमन के खत्रे को देखते वे जार्खन प्रगती सील सिख्षक संग ने मुख्य मंत्री से 50 लाख रुपई की सिख्षकों की बीमा करने की मांग की है संक परदेश अध्यक्ष अनंद किसोर साहू और परदेश महास्यचीव भलजीत कुमार सिंग ने सनिवार को सन्युक्त ब्यान जारी काहा की राज्य भर्मे प्राथमिक वमध्य विद्यालियों के सिख्षकों को बिना सुरक्षा और सन्युक्षा के ब्यवस्था किये मजदूरों ने मनाया विश्व मजदूर संगठन दिवस राज्य के नामकूम रेलवे स्टेशन में पहली बार ऑक्सीजन एक्स्प्रेस ट्रेंकर हुआ लोड जहां पूरे देश ऑक्सीजन संकट से जूज रहा है ऐसे में राज्य वोकारो जमसेथपूर के ऑक्सीजन प्लांट 24 गंटे लीक्वीड ऑक्सीजन बना रहे हैं कि देश की सांसे नहीं थमें बता दे जहारखंड में 29 ऑक्सीजन रिफिलिंग प्लांट हैं इन प्लांट से जहारखंड समेत उतर प्रदेश ब्यार मदेप्रदेश देली पच्मी बंगाल महराष्टर पंजाब 36 गड़ आधिराज्यों में लीक्वीड मेडिकल ऑक्सीजन क्या पूर्ती निमीत रूप से हो रही है इसी कड़ी में सनिवार को रांची के नामकुम रेलिवेस्टेशन से पहली बार ऑक्सीजन एक्स्प्रेस ट्रेंड में ऑक्सीजन एक्स्प्रेस ट्रेंकर को लोट किया गया देव घर डीसी नेसी सहाय ने कहा है कि रेमडी सिवीर की काला बजारी की सुचनावने प्राप्थ होई तो इसके बिरूत करी करवाई की जाएगी उलेखनिया की बरते संक्रमन अधवाईयों की मांको देखते वे राय सरकार द्वारा ने धारित पोटल पर निजय स्पतालों द्वारा मांगी गई कोबिट समसी दवाई रेमडी सिवीर इंजेक्शन सिदेतर पर उने उपलप्त कराई जाती है धर्नेबाद